हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर मैं आपका Rajendra Kamat आपके सामने हाजिर हूं और आज class 11 English कोर के बुक का सेकेंड लेसन, जिसका टाइटल है the address, को लेकर मैं आपके समक्ष उपस्थित हूं और उम्मीद करता हूं कि आज जो हम लोग इस लेसन को डिस्कस करेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद आप उसको पूरी तरह से समझ पाएंगे और आने वाले जो भी एग्ज़ाम्स हैं उसमें आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर पाएंगे। इसी शुभकामनाओं के साथ मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं ऐसे जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए तो आज स्टार्ट करते हैं लेसन टू the address. सबसे पहले आप यहाँ पर देखें, इसका इंट्रोडक्शन मैं थोड़ा पहले दे देता हूँ, जो एन सी ई आर टी का बुक है। एक्चुअली ये जो स्टोरी है इसका, इसके जो राइटर हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो राइटर हैं इनका नाम है मार्गो, सॉरी मार्गा मिनको। ठीक है, यानी ये स्टोरी जो है मार्गा मिनको के द्वारा लिखी गई है। This story has been written by Marga Minco. See, uh, a small, uh, a small introduction of the writer is given here. You can read it here. This story is a poignant account of a daughter who goes in search of her mother's belongings after the war in Holland. When she finds them, the objects evoke memories of her earlier life. However, she decides to leave them all behind and resolves to move on. प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं यहाँ पर ये जो स्टोरी है इसका एक छोटा सा हिस्सा, जो आप इसको कह सकते हैं कि ये इसका एक स्मॉल समरी भी आप कह सकते हो, जो थीम है स्टोरी का वो यहाँ पे मेंशन्ड है आपके लिए। ठीक है, आप यहाँ पर देखें, इसमें आपको क्या कह रहा है, this story is a poignant account. Poignant, poignant का मतलब होता है प्यारे बच्चों पैथेटिक। पैथेटिक, पैथेटिक का मतलब होता है दयनीय।
दयनीय समझते हैं ना, वेरी मिजरेबल, बहुत ही ख़राब स्थिति में होना, ठीक है। तो ये पैथेटिक वर्ड है। तो this story is a poignant account, okay, this story is a poignant account of a daughter who goes in search of her mother's belongings. यहाँ पे वर्ड है बच्चों बिलोंगिंग्स। बिलोंगिंग्स का मतलब क्या होता है? अपने, हमारे पास जो भी चीज़ें हैं, हमारे अधिकार में जो भी चीज़ें हैं, that is called belongings, ठीक है। तो उसके जो भी बिलोंगिंग्स थे, ठीक है, उसके सर्च में, उसके मतलब उसके माँ के जो बिलोंगिंग्स थे उसके सर्च में, खोज में वो जाती है। After the war in Holland, Holland country की ये कहानी है और यहाँ वहाँ पर युद्ध के बाद की स्थिति के बारे में डिस्क्राइब किया गया है। और जब वो उस सामानों की खोज में जाती है और when she finds them, और वो सामान वो देख भी लेती है, पा भी लेती है, और जिसके कारण उसका जो मेमोरी है, उसकी जो यादें हैं वो इवोक्ड, यहाँ पे इवोक वर्ड आया प्यारे बच्चों। इवोक का मतलब यहाँ पे है मतलब अराउज, अराउज का मतलब है यहाँ पर जाग जाना, ठीक है, हिंदी में आप इसको कह सकते हैं जाग जाना। उसकी जो यादें हैं वो ताज़ा हो गई, जाग गई आप कह सकते हैं इस तरह से। तो उसकी जो मेमोरी थी वो जग गई, यहाँ पे जग गई है, मतलब उसकी जो पुरानी लाइफ था, उसकी जो यादें थी वो ताज़ा हो गई। हाउएवर, फिर भी she decides to leave them all behind and resolves to move. लेकिन इसके बावजूद भी वो उन सामानों को जिसके खोज में गई थी, जिसे वो पाना चाहती थी, जिसे वो हासिल करना चाहती थी किसी भी कीमत पर, लेकिन जब वो सामान उसको मिल गए तो फिर भी वो उन सामानों को छोड़कर वहाँ से जाने का निश्चय ले लेती है, ठीक है। यहाँ पर ये जो वर्ड है रिजॉल्व, रिजॉल्व का मतलब होता है यहाँ पर मेकअप हर माइंड, यानी एक तरह का डिसीजन ले लेना, निश्चय ले लेना, निश्चय कर लेना, निश्चय कर लेना, ठीक है। तो वो वहाँ जाने, वहाँ से जाने का निश्चय कर लेती है, उन सामानों को वो लेना नहीं चाहती है, ठीक है। तो आखिर क्या था ऐसा, क्यों वो ऐसा कर रही थी, स्टोरी क्या है, अब इसको हम लोग एनसीईआरटी बुक का जो स्टोरी है इसको हम लोग लाइन बाय लाइन यहाँ पर स्टडी करेंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं लाइंस को पढ़ूंगा और आपको उसको एक्सप्लेन करूंगा, साथ ही जो भी ऐसे वर्ड मुझे लगेंगे आपको हार्ड लग रहा है मैं उसका भी मीनिंग आपको बताता चाहूँगा। तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप जो वीडियो देख रहे हैं ऐसा कोई भी वर्ड आपको मिले जो आपके लिए नया हो और मैंने उसका मीनिंग इसमें एक्सप्लेन किया है तो प्लीज़ आप उसे कॉपी में ज़रूर नोट कर लें, ठीक है प्यारे बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब कहानी का जो एकदम सबसे स्टार्टिंग पॉइंट है वहाँ देखें।
Do you still know me? I asked. The woman looked at me searchingly. She had opened the door a chink. I came closer and stood on the step. No, I don't know you. I'm Mrs. S. daughter. She held her hand on the door as though she wanted to prevent it opening any further. Her face gave absolutely no sign of recognition. She kept staring at me in silence. प्यारे बच्चे देखिए कहानी का जो ये सीन स्टार्ट हुआ है यहाँ पर, ठीक है, सीन कुछ इस तरह से है। इस कहानी की जो ऑथरेस हैं, जो राइटर हैं मार्गा मिनको, वो कहती हैं कि वो अपने माँ के बिलोंगिंग्स को ढूंढते ढूंढते उनका, उनकी मम्मी की जो फ्रेंड हैं, ठीक है, उसके पास पहुंची हैं, दरवाज़ा नॉक की हैं और वो महिला बाहर निकली हैं, लेकिन बाहर निकली नहीं पूरा, ठीक है ना। She had open the door a chink, यहाँ पे देखिए एक वर्ड है यहाँ पर चिंक, ठीक है। तो ये चिंक का मतलब क्या होता है? चिंक का मतलब होता है नैरो ओपनिंग। चिंक का मतलब नैरो ओपनिंग। तो नैरो ओपनिंग को आप छोटे से हिंदी शब्द के द्वारा आप जान सकते हैं, इसको दरार कहते हैं, ठीक है बच्चों। चिंक का मतलब दरार, एकदम छोटा सा, झिर्री भी लोग कहते हैं इसको। यानी उस महिला ने गेट खोला है लेकिन वो चेन से बंधा हुआ है और हल्का सा मतलब गैप की, हल्का सा दरार से वो बाहर झांकी है, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर इसका मतलब है चिंक का, ठीक है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर जब वो पहुंची है और वो जो महिला है उन्होंने गेट थोड़ा सा खोला है और उसके चिंक से झांकते हुए बाहर देखी है। I came closer and stood on the step, और लेखिका जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ के वहाँ खड़ी हो गई उनके बिल्कुल नज़दीक जाके, और तब उन्होंने उससे कहा, do you still know me, क्या आप मुझे अभी भी जानती हैं? तो वो जो महिला वहाँ पर हैं वो सीधे डायरेक्ट कहती है कि no I don't know you, नहीं मैं तुमको नहीं जानती हूँ। तब ये जो राइटर हैं, राइट ऑथरेस, वो फिर से कहती हैं I am Mrs S daughter, मैं मिसेस एस की डॉटर हूँ। वो ये बताना चाह रही है उस महिला को कि मिसेस एस जिससे कि वो परिचित होगी, उसकी दोस्त होगी, उसकी वो बेटी है और उसे मिलने आई है। लेकिन she held her hand on the door as though she wanted to prevent it opening any further, लेकिन वो महिला ऐसे खड़ी है गेट के सामने दरवाज़ा को थाम कर, मानो उसको ऐसा लग रहा है कि वो उसको बिल्कुल भी अंदर आने देने के मूड में नहीं है।
Her face gave absolutely no sign of recognition. ठीक है, यहाँ पर देखें प्यारे बच्चों, वर्ड आया है रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन का मतलब क्या होता है? रिकॉग्निशन बहुत ही, अ, सिंपल वर्ड है I think. तो रिकॉग्निशन का मतलब है यहाँ पर किसी भी जान पहचान, किसी मतलब, अ, हम किसी चीज़ को जानते हैं या पहचानते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं, तो उसके आंखों में किसी भी जान या पहचान के जो साइन थे वो उभर कर आए नहीं। ठीक है, यानी her face gave absolutely no sign of recognition. She kept staring at me in the silence. She kept staring me, यहाँ पे वर्ड आया बच्चों स्टेयरिंग। स्टेयरिंग का मतलब होता है लगातार देखना, एक टक, आ, किसी को देखते रहना। और हिंदी में आप उसको, आ, ऐसा भी कह सकते हो, इसको घूरना कह सकते हैं आप। घूरना, घूरना समझते हैं ना, यानी, आ, लुकिंग एट समबडी, आ, कंटिन्यूली। ठीक है, तो this is known as staring. तो वो घूर कर ऑथरेस को देख रही हैं और चुप हैं, बट इन साइलेंस। ठीक है, now perhaps I was mistaken. अब लेखिका को लगने लगा, लेखिका ने यहाँ पर अपने आप को आई से एड्रेस किया। ठीक है, तो जब भी मैं आई बोलूँ तो आप समझ जाएं कि ऑथरेस कह रही हैं। तो परहैप्स I was mistaken, शायद मुझ-, मैंने गलती किया था, ये लेखिका का सोच है। I thought perhaps it isn't her, I had seen her only once. I was mistaken, लेखिका को ये लगा कि शायद कहीं वो गलती तो नहीं कर रही है। I thought यानी लेखिका ने सोचा, मैंने सोचा मतलब लेखिका ने सोचा, परहैप्स it isn't हर, शायद ये एक्चुअली में जो, अ, महिला है शायद, अ, उसको नहीं पहचान रही होगी। I had seen her only once, या ये भी हो सकता है कि वो महिला को नहीं पहचान रही होगी क्योंकि I had seen her only once, मैंने यानी लेखिका ने उसको केवल एक ही बार देखा है। Fleetingly and that was years ago. यहाँ पे देखिए, अ, फ्लीटिंगली का, अ, मतलब होता है बच्चों, ये जो फ्लीटिंगली वर्ड है इसका मतलब होता है फॉर ए मोमेंट, या आप कह सकते हो for a short time, for a short time. Fleeting का मतलब होता है फ्लीटिंगली, यानी बहुत थोड़े समय के लिए और सिर्फ एक ही बार लेखिका ने उनको देखा है। And that was years ago, और अभी ये बहुत पहले की बात हो रही है, बहुत पहले उनको एक बार देखा है। ठीक है, it was most probable that I had rung the wrong bell. तो लेखिका को ऐसा लग रहा है कि शायद ऐसी संभावना है, प्रोबेबल का मतलब यहाँ पे शायद उन्होंने कोई गलत घंटी तो नहीं बजा दिया। The woman let go of the door and step to the side. यहाँ पे एक वर्ड आया बच्चों, यहाँ पे देखें let go of, ये जो let go of है इसका मतलब होता है फ्रीड।
यानी फ्री छोड़ देना, फ्रीड, ठीक है, let go of यानी छोड़ दिया, इसका मतलब, ठीक है। तो the woman let go of the door and step to the side, यानी वो दरवाज़ा छोड़कर थोड़ा आगे किनारे हो गई। She was wearing my mother's green knitted cardigan, cardigan. वो जो महिला थी उसने जो कार्डिगन पहना था हरे रंग का, तो यहाँ पे ऑथरेस को लगा कि शायद ये उसकी माँ का है। The wooden buttons were rather pale from washing. उसमें आ, उनके कार्डिगन में जो आ, बटन लगे हुए थे, लकड़ी के बटन, शायद कंटिन्यू वॉशिंग के कारण आ, पेल यानी धुंधले पड़ गए थे, पीले पड़ गए थे, फेड कर गए थे। She saw that I was looking at the cardigan and half and herself again behind the door, uh, sorry, and hid herself again behind the door. But I knew now that I was right. उस महिला ने जब देखा कि मैं उसको, अ, देख रही हूँ और उसे स्पेशली कार्डिगन को देख रही हूँ, तो अचानक से उसने अपने आप को दरवाज़ा के पीछे छुपा लिया। लेकिन यहाँ पर लेखिका यानी मैं, but I knew now that I was right, कि मैं सही थी, यानी लेखिका को लग रहा है कि मैं सही घर पर आई हूँ और ये जो महिला है मे बी ये वही महिला है जो उसकी माँ की दोस्त थी। लेकिन वो जो महिला है जो उसको देख रही है उसका एटीट्यूड क्वाइट जो है वो अनएक्वेंटेंस की तरह से है, अपरिचित की तरह से है। वो ऐसा एक्ट कर रही है या मान लो रियली में जो भी हो, वो ऐसा जताने की कोशिश कर रही है कि वो इस लड़की को यानी लेखिका को बिल्कुल जानते नहीं है। लेकिन उस कार्डिगन और उसके बटन को देखने के बाद लेखिका को ये पूरा यकीन हो गया कि वो जिस महिला से मिलने यहाँ आई है ये महिला वही है। ठीक है प्यारे बच्चों, now next, well you knew my mother I ask. लेखिका ने फिर से पूछा, अच्छा क्या आप मेरी माँ को जानती थी? अब वो लेडी क्या कह रही है, have you come back said the woman, I thought that no one had come back. अब वो औरत क्या कह रही है, have you come back, तुम लौट के आ गई। I thought that no one had come back, मैंने तो ये सोचा कि कोई भी लौट कर आया नहीं था, कोई भी लौट कर नहीं आया था युद्ध से। तो लेखिका कहती है ओनली मी, हाँ ये तो सही है कि कोई लौट के नहीं आया, लेकिन मेरे सिवा, ओनली मी यानी मैं लौट कर आई हूँ। ये लेखिका का स्टेटमेंट है यहाँ पे। ठीक है बच्चों, ये पेज नंबर वन है। नाउ हम लोग मूव करते हैं पेज नंबर टू की ओर। नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे आप देखें, a door opened and closed in the passage behind her, a musty smell emerged. A door opened and closed in the passage behind her.
उस, वो जो चिंक था, वो जो हल्का सा दरार था, उससे लेखिका ने अंदर देखा कि सामने एक गलियारा था, ठीक है, और जहाँ एक गेट खुला हुआ था उस गलियारे यानी पैसेज के अंदर। पैसेज का मतलब यहाँ गलियारा होता है बच्चों, ठीक है। और उसके बाद ए मस्टी स्मेल इमर्स, यानी वो जब दरवाज़ा खोली थी हल्का तो वहाँ से एक जो स्मेल आया मस्टी, यहाँ पे मस्टी का मतलब होता है बच्चों डैम्प, मस्टी का मतलब होता है डैम्प। आप डैम्प का मतलब जानते होंगे। डैम्प का मतलब होता है प्यारे बच्चों, आप देखेंगे बरसात के दिनों में अगर आप किसी कमरे को या किसी चीज़ को बहुत दिन तक ऐसे बंद कर दो तो उसमें जो स्मेल आता है वो डैम्प स्मेल कहते हैं इसको। हिंदी में इसको सीलन युक्त स्मेल भी कहा जाता है, सीलन युक्त गंध, सीलन युक्त गंध, ठीक है। माने ऐसा लग रहा है कि दरवाज़ा ज़्यादा खुलता नहीं होगा, उसमें फ्रेश एयर नहीं होगा, तो इसलिए वहाँ से जो स्मेल आया एयर का वो एकदम सीलन युक्त था, यानी मस्ती था, ठीक है प्यारे बच्चों। I regret I can not do anything for you, उस महिला ने कहा I regret, मुझे खेद है, I can not do anything for you, कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। तब लेखिका कहती हैं I have come here specially on train, on the train, I wanted to talk to you for a moment. लेखिका ने यह कहा है यहाँ पर कि देखिए मैं यहाँ स्पेशली एकदम आपसे मिलने ट्रेन से आई हूँ, and I wanted to talk to you for a moment, और मैं आपसे थोड़ा देर बात करना चाहती थी। It means that यहाँ पे जो ऑथरेस हैं, authoress had requested that woman that she wanted to talk with her for a while, but वो महिला क्या कहती है, it's, it's not convenient for me now said the woman, I can't see you another time. उस महिला ने कहा नहीं नहीं नहीं, अभी मेरे लिए यह कन्वीनियंट नहीं है। कन्वीनियंट का मतलब है यहाँ पे कंफर्टेबल, कंफर्टेबल, यानी उस महिला का कहना है कि अभी उसका उससे बात करना कन्वीनियंट नहीं है, यानी कंफर्टेबल नहीं है, अभी वो कंफर्टेबल नहीं फील कर रही है, अभी उससे बात नहीं कर सकती है, तो उसे फिर कभी आना चाहिए। यहाँ पे देखिए लिखी बोली है यहाँ पे I can't see you another time, मैं अभी आपसे कांट सी यू का मतलब मैं तुम्हें देख नहीं सकती, मतलब मैं तुमसे अभी बात नहीं कर सकती, अनदर टाइम फिर कभी आना। She nodded and cautiously closed the door as though no one inside the house should be disturbed. इसके बाद उसने सिर हिलाया। काउसेसली का मतलब यहाँ पे चिंता भरी निगाहों से, उसके अंदर से वो काउसेस नजर आ रही थी। उसके बाद उसने डोर ऐसे बंद किया मानो कि घर के अंदर जो भी थे शायद वो उसको डिस्टर्ब नहीं करना चाह रही थी, ठीक है।
Now I stood where I was on the step. लेखिका सीढ़ी पे जहाँ खड़ी थी वहीं खड़ी रही। The curtain in front of the bay window moved. Curtain का मतलब होता है प्यारे बच्चों यहाँ पे पर्दा। पर्दा समझते हैं ना, घर में हम लोग विंडोज़ में डोर्स में लगाते हैं, ये कर्टेन है। इन फ्रंट ऑफ का मतलब होता है के सामने। और यहाँ पे एक बहुत ही वर्ड इंपॉर्टेंट है, बे विंडो। ठीक है, ये जो बे विंडो वर्ड है प्यारे बच्चों, एक्चुअली ये बे विंडो, अ, उस तरह के विंडो के लिए इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे आप देखेंगे कि खिड़की के पास थोड़ा बैठने का भी जगह हो, ठीक है ना, वैसी खिड़की जहाँ बैठने की भी जगह हो उसको जनरली हम लोग बे विंडो कहते हैं। यानी वैसी खिड़की जहाँ बैठने की भी जगह हो, जगह हो तो उसे बे विंडो कहते हैं। I think आपको बे विंडो का मतलब समझ में आया होगा। The curtain in front of me, sorry, the curtain in front of the bay window moved. और सामने एक खिड़की थी जहाँ बैठने का भी जगह था, तो वहाँ जो पर्दा था वो हल्का सा, अ, सरकाया गया। समवन स्टेयर्ड एट मी, कोई वहाँ था जिसने मुझे घूरा। And would then have asked what I wanted. Oh nothing, the woman would have said it was nothing. और तब उसमें से जिसने बाहर झांका, ठीक है, उसने पूछा कि ये क्या चाहती है। तो वो जो महिला थी जिससे अभी मिलके वो अंदर गई थी, वो एकदम हड़बड़ी में आकर बोली, अरे नहीं नहीं कुछ नहीं, it was nothing, कुछ नहीं। I was sorry I looked at the name plate again. मैंने घर के सामने जो नेम प्लेट लगा था उसके तरफ देखा, फिर से लिखा था डार्लिंग, it said, उसमें डार्लिंग शब्द लिखा हुआ था, in black letters on white enamel. सफ़ेद प्लेट पर ब्लैक कलर से उस पर लिखा हुआ था, सफ़ेद पेंट पर ब्लैक कलर से लिखा हुआ था। एनामेल का मतलब यहाँ पर पेंट है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो and on the jamb a bit higher the number, number 46। देखिए यहाँ पर जैम का मतलब क्या होता है, ठीक है। जैम का मतलब एक्चुअली है side post of the door window, door और विंडो का जो साइड पोस्ट होता है, यानी चौखट का एक भाग, लकड़ी का चौखट जो होता है उसका एक भाग को जैम कहते हैं, ठीक है। जहाँ पे वो जो बोर्ड लगा हुआ था नेम प्लेट, उसके ऊपर में एक नंबर, अ, लिखा हुआ था, उस नंबर, वो नंबर था number 46। As I walked slowly back to the station, I thought about my mother.
लेखिका थोड़ा निराश हो गई, परेशान हो गई, जिससे मिलने के लिए इतना दूर से आई वो महिला ने उसको शुरू में तो पहचाना नहीं, बाद में पहचानी भी तो बोली मुझे मेरे पास अभी टाइम नहीं है, फिर कभी आना, बाद में बात करूँगी, मैं अभी कोई तुम्हारी मदद नहीं कर सकती। उसका जो एटीट्यूड था, जो रवैया था, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, बिल्कुल भी फैमिलियर तो बिल्कुल नहीं था, ठीक है। तो अब जो लेखिका है थोड़ा होपलेस होकर, निराश होकर धीरे धीरे स्टेशन की ओर लौट रही थी। I thought about my mother, और उस समय वो अपनी माँ के बारे में ही सोच रही थी। Who had given me the address years ago, जिन्होंने लेखिका को आज से कई साल पहले उस जगह का एड्रेस दिया था। It had been in the half it had been in the first half of the war. और ये जो बात थी, हॉलैंड में जो युद्ध चल रहा था, अभी आधा युद्ध हुआ था, उससे पहले की ये बात है। I was home for a few days and it struck me immediately that something or other about the rooms had changed. लेखिका यहाँ पे बता रही हैं कि युद्ध चल रहा था और वो कुछ दिनों के लिए वो घर में थी। I was home for a few days and it struck me immediately. देखिए स्ट्रक का मतलब ऐसे यहाँ पे टकराना होता है, पर यहाँ टकराना नहीं है, मतलब ध्यान में आना है, ठीक है ना। यानी जब वो घर में थी तो अचानक से उसको याद आया that something or other about the rooms had change, क्योंकि उनके घर में कुछ बदलाव आ रहा था। देखिए अब यहाँ पे लेखिका सोच रही है अपने पास्ट टाइम्स के बारे में, यानी जिस समय युद्ध चल रहा था और काफ़ी लंबे समय के बाद वो घर गई, तो घर पहुँचने के बाद उसको उनके ध्यान में आया कि उनके घर में कुछ बदलाव सा दिख रहा था। I missed various things, my mother was surprised, I should have notice so quickly. मेरी माँ, मैंने जब घर पहुँचा और बहुत सारी चीज़ों को मिसिंग पाया और उसको नोटिस किया तो मेरी माँ थोड़ा सरप्राइज हो गई और उन्होंने कहा कि तुम इतना जल्दी नोटिस कर ली सारी बात। Then she told me about Mrs Darling, और तब उन्होंने मुझे मिसेस डॉर्लिंग के बारे में यहाँ पर बताया था कि मिसेस डॉर्लिंग कौन थी। I had never heard of her but apparently she was an old acquaintance of my mother. हालांकि मैंने उस समय मिसेस डॉर्लिंग कौन है उस बिल्कुल नहीं जानती थी, लेकिन उनकी बातों से लग रहा था अपेरेंटली, मतलब ऐसा मुझे लग रहा था वास्तव में स्पष्ट रूप से कि वो जो महिला थी जिसका नाम उसकी माँ डॉर्लिंग बता रही है, वो उसके माँ की पुरानी एक्वेंटेंस, एक्वेंटेंस का मतलब होता है यहाँ पे प्यारे बच्चों जान पहचान का होना, ठीक है, जान पहचान के जो लोग होते हैं उनको हम एक्वेंटेंस कहते हैं, जान पहचान, ठीक है, यानी जाना पहचाना हुआ, तो जान पहचान का कोई था उनकी माँ का, ये यहाँ पर क्लियर हो गया है। Whom she had not seen for years, she had suddenly turned up and renewed their contact. Since then she had come regularly. यहाँ पे उसकी माँ ने ये बताया कि वो जो डार्लिंग थी, हालांकि उसके जान पहचान की थी, लेकिन काफ़ी समय से उसके पास नहीं आई थी मिलने के लिए, लेकिन अचानक से वो महिला वहाँ पर आई है, अपने जान पहचान को फिर से रिन्यू की है और उसके बाद से वो बराबर वहाँ पे आना शुरू कर दी है। ये बातें लेखिका को उसकी माँ ने बताया था जब वो घर आई थी बहुत समय के बाद, जिस समय युद्ध चल रहा था। Every time she leaves her she take something home with her, said my mother. और उसकी माँ ने उसको ये भी बताया कि जब भी वो आती है तो हर बार वहाँ से कुछ ना कुछ लेकर जाती है। लेकर जाती है मतलब उसकी माँ उसको कुछ ना कुछ देती है। क्यों देती है? She took all the table silver in one go. In one go यहाँ पे एक वर्ड है प्यारे बच्चों, इन वन गो का मतलब होता है एक साथ, यानी एक ट्रिप में, in one trip, in one trip यानी एक बार आया पूरा का पूरा सामान ले गया, इसको इन वन गो कहते हैं, यानी इन वन ट्रिप, एक साथ, एक यात्रा में। तो वो जब भी she took all the table silver in one go, यानी जितने भी टेबल सिल्वर थे, यानी ऐसे जो भी कटलरी थे जो चांदी के थे, टेबल पे आ, सजा कर रखे गए थे, उसको एक बार में ही ले गई। And then the antique plates, उसके बाद आई तो जितने भी एंटिक्स यानी ओल्ड जो कीमती प्लेट्स थे उसको ले गई, that hung there, जो वहाँ पे लटके हुए रहते थे। She had trouble lugging those large vases, जो बड़े बड़े गुलदस्ते थे। यहाँ पर प्यारे बच्चों यहाँ वेस होता है, तो वेस यहाँ पे जो वर्ड है इसका मतलब होता है गुलदस्ता, फूलों को रखने के लिए, जिसमें फूल हम लोग सजा के रखते हैं, ठीक है, फ्लावर पॉट भी कहते हैं इसको, गुलदस्ता यानी वेसेस। बड़े बड़े जो गुलदस्ते थे उसको ले जाने में तो उसको बहुत ही ट्रबल महसूस हुआ। लगिंग का मतलब यहाँ पे देखिए लगिंग वर्ड है, लगिंग का मतलब यहाँ पर है किसी चीज़ को घसीट कर ले जाना, भारी सामान को, यानी dragging heavy loads, dragging heavy loads. भारी चीज़ कोई अगर हो तो उसको घसीट के कैसे ले जाते हैं, तो घसीट के ले जाना। तो वो एक बार जब आई तो फिर बड़े बड़े जो पॉट्स थे उसको पूरा को घसीट घसीट कर ले गई। And I am worried she got a crick in her back from the crockery. यहाँ पे एक वर्ड आया प्यारे बच्चों देखें, एंड I am worried, उसकी माँ कहती है कि वो बहुत चिंतित थी, क्यों? शी गॉट ए क्रीक, यहाँ पे क्रीक जो है बच्चों इसका मतलब होता है मसल पेन, यानी इसको हम लोग हिंदी में ऐंठन भी कहते हैं। क्रीक का मतलब मसल पेन होता है, यानी इसको हम लोग मसल पेन यानी हिंदी में इसको हम लोग ऐंठन भी कहते हैं, ऐंठन, मसल्स क्रैम्प भी कहते हैं इसको, ठीक है। यानी इतना भारी था वो जो फ्लावर पॉट्स थे, वैसे जो थे, उसको लेकर जाते समय तो उसके पीठ, बैक मतलब पीठ है, from the crockery, यानी जो क्रॉकरी वो लाद के ले जा रही थी तो उसके कारण उनके मसल्स में पेन हो गया, ऐठन हो गया था। किसके? मिसेस डॉडलिंग के। My mother shook her hand pityingly, और उसकी माँ ने एकदम ऐसे हाथ हिलाया बेचारे, पिटिंगली का मतलब असहाय, हेल्पलेसली वे में। I would never have dared ask her, और उसकी माँ ने कहा कि जब भी वो सामान ले जाती है तो मेरी कभी हिम्मत नहीं हुई कि मैं उसको बोलूँ कुछ। She suggested it me herself, क्योंकि उसने ये बात मुझे खुद बताई थी। यानी मिसेस डॉडलिंग ने लेखिका के माँ को ये समझाया था कि तुम्हारे घर में जो भी कीमती चीज़ें हैं उसे मुझे ले जाने दो, मैं उसे सुरक्षित रखूंगी तुम्हारे लिए, क्योंकि तुम्हारे देश में अभी युद्ध चल रहा है और मान लो सपोज करो कि कोई बॉम्ब भी गिर गया या तुम लोग मारे गए तो फिर क्या होगा। सी इवन इंसिस्टेड, यानी उसने बहुत हार्ड प्रेसिंग किया था। इंसिस्ट का मतलब होता है प्रेस्ड हार्ड, यानी बार बार कहना, यानी इतना बार बोली कि तुम्हारे घर में तुम्हारा सामान सेफ नहीं है, इसको मैं ले जाती हूँ अपने घर में रख दूंगी, जब युद्ध खत्म हो जाएगा तो फिर तुम आके ले लेना। इतना इंसिस्ट किया। She wanted to save all my nice thing, यानी वो मेरी सारी चीज़ों को बचाकर सुरक्षित रखना चाहती थी। If we have to live here we shall lose everything she says, और वो कहती थी कि अगर हम लोग वहाँ रहेंगे, इस सारी चीज़ों को रखेंगे तो वो सारी चीज़ें वो लोग खो देंगे। ये उसकी माँ का एक्सप्लेनेशन था कि क्यों वह मिसेस डॉडलिंग को हर बार वहाँ से सारे सामान ले जाने देती हैं। Have you agreed with her that she should keep everything, I asked. तो लेखिका ने उस समय अपनी माँ से पूछा था कि आ, क्या तो तुमने आ, ये तुमको सहमति दे दी थी that she should keep everything, कि उसे हम लोगों का सारा चीज़ को संभाल के रखना चाहिए था, क्या तुमको दे दी थी या देनी चाहिए थी? As if that's necessary, my mother cried, it would simply be an insult to talk like that. उसकी माँ ने ये बात जब सुनी तो उसने कहा क्या ये ज़रूरी है तुम मुझसे ये पूछो, मुझे अच्छा लगा तभी मैंने एग्री हुई ना, तभी मैंने उससे कहा कि ठीक है आप सामान रख लेना, और तुम मुझसे इस तरह से क्यों इंक्वायरी कर रही हो। यानी लेखिका ने जब अपने माँ से इस तरह से पूछा था तो उसकी माँ को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आया था, और वो सिंपली क्या कह रही हैं, it would simply be an insult to talk like that and think about the risk she is running each time she goes out of her door with a full suitcase और बैग। और फिर वो बोली कि अच्छा तुम सोचो कि जो बेचारी मेरा सामान इतना ढो ढो कर बाहर उसको बचाने के लिए ले जा रही है, वो भी अपने रिस्क लेकर इतना, तो क्या उसको मैं ये कहती कि मैं तुम्हारी बात से सहमत नहीं हूँ, तो क्या यह उसका इंसल्ट नहीं होता? यानी लेखिका की बात को सुनकर उसकी माँ थोड़ा झुंझलाई भी जवाब देते समय कि क्यों वो मिसेस डॉडलिंग को हर बार वो सारे सामान जो है वो ले जाने देती थी। ठीक है, ना हम लोग चलिए बढ़ते हैं पेज नंबर थ्री की ओर। My mother seemed to notice that I was not entirely convinced. हालांकि मेरी माँ को ये समझ में आ गया था कि माँ जो मुझे ये बात बताना चाह रही थी मैं उससे पूरी तरह, इंटायरली का मतलब है पूरी तरह और कन्विंस्ड का मतलब होता है सहमत होना या आश्वस्त होना, यानी किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर लेना। यानी मैं उनकी बातों से पूरी तरह सहमत हुई थी ऐसा नहीं था, और ये बात माँ ने नोटिस कर लिया था। She looked at me reprovingly and after that we spoke no more about it. यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों एक वर्ड आया है, she looked at me reprovingly. यहाँ पे ये जो रिप्रूविंगली वर्ड है, ठीक है, यानी उसने मेरी तरफ देखा कैसे, in a scolding manner. In a scolding, scold मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों, डांटना, गुस्सा के। यानी यहाँ पे माँ ने लेखिका को कैसे देखा है, इन ए स्कोल्डिंग मैनर, यानी एकदम गुस्से भरी आंखों से, एकदम कि मानो उनको डांटना चाह रही हो बट डांट नहीं पा रही हो, ठीक है, ऐसे नज़रों से उन्होंने घूर कर यहाँ पर आ, देखा। And after that we spoke no more about it. और उसके बाद उन दोनों में से कोई भी बात इसके बारे में नहीं हुई है। मीनवाइल, इसी बीच, I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way. ये सारी बातें जो वो सोच रही थी, वो मिसेस डॉर्लिंग के घर से जब वहाँ से वापस चली है रेलवे स्टेशन की ओर, तो बीच रास्ते में वो बैठे बैठे जो भी गाड़ी में जा रही होंगी, वो ये सब बातें सोच रही थी, फ्लैश बैक में चली गई थी। खैर रास्ते में कौन आ, क्या आए आ, क्या नहीं आए, कौन सा चीज़ गया इधर उधर, कहीं पर उनका अटेंशन नहीं गया क्योंकि वो बिल्कुल अपने फ्लैश बैक में लॉस्ट थी उस समय। I was walking in family, और अंततः वो स्टेशन पहुंच गई हैं। I was walking in in familiar places again for the first time since the war, but I didn't want to go further than was necessary. यानी I was walking in familiar places again, यानी वो फिर से एक वैसे जगहों पर घूम रही थी जो शायद वो जगह उसके लिए परिचित था। For the first time since the war, यानी वार के बाद पहली बार ऐसा हुआ था जब वो किसी परिचित जगह में आई थी। But I didn't want to go further than was necessary, लेकिन अब मुझे और वहाँ आगे नहीं जाना था, ठीक है, जो कि वहाँ पर ज़रूरी भी नहीं था। I didn't want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time, क्योंकि वो जो गलियाँ थी, वो जो घर थे, वो उसके जो पास्ट लाइफ था, क्योंकि उन्हीं गलियों में, उन घरों में जहाँ पे उन्होंने बहुत सारे समय बिताए थे, और उसको देखने के बाद वो अपसेट फील करती थी, क्योंकि उनको उस समय की अपने बचपन की यादें जो थी वो ताज़ा हो जाती थी, ठीक है। यहाँ पे प्यारे बच्चों देखिए एक वर्ड आया प्रेशियस। प्रेशियस का मतलब ऐसे वैल्यूबल होता है, बट यहाँ पर इसका मतलब है ओल्ड टाइम।
ओल्ड टाइम, ठीक है। तो जनरली आप देखेंगे ना कि आपकी जो पुरानी यादें होती हैं, जो आपका पुराना समय होता है, पुराने लोग होते हैं जो आपके जान पहचान के परिचित होते हैं, वो आपको कभी-कभी बहुत याद आते हैं। खास करके अभी देखो प्यारे बच्चों, आप लोग यहाँ एलेवेंथ क्लास में पढ़ रहे हो, टेन तक पढ़ा, फिर हो सकता है इलेवन ट्वेल्व करने के बाद कहीं और चले जाओ, फिर बाद में आप लोग अपने अपने लाइफ में सेटल कर जाओ, अपना कैरियर बिल्डअप कर लो, आपका शादी विवाह हो जाए, आपके भी बाल बच्चे हों, लेकिन फाइनली जब कभी आपको अपने पुराने स्कूल के डेज़, कॉलेज के डेज़ याद आएंगे ना, तो उस समय के जो लोग होंगे, उस समय का जो जगह होगा, वो कभी-कभी आपको अपसेट करेगा। और कभी आप उस जगहों पर पुराने फिर से चले जाएं तो आपको वो सारी यादें सताएंगी, अंदर से खुशी भी देंगी और थोड़ा गम भी होगा कि काश वो सारे मेरे फ्रेंड्स यहाँ पे होते, कैसे हम लोग स्कूल के कैंपस में खेला करते थे, दौड़ा करते थे, टीचर की डांट सुना करते थे, आपस में झगड़ा करते थे। आप उन सारी चीज़ों को मिस करने लगोगे, ठीक है। और सेम सिचुएशन यहाँ पर लेखिका के साथ भी हो रहा है। वो पहली बार युद्ध जब ख़त्म हुआ है तो एक ऐसे जगह पर आई है जो उसका जाना पहचाना है, लेकिन वो ज़्यादा जगहों पर घूमना नहीं चाहती, क्योंकि एक अभी जस्ट उसने एक्सपीरियंस किया जिससे वो मिलने गई है, उन्होंने उसको पहचानने से भी इनकार कर दिया है, ठीक है प्यारे बच्चों। खैर, तो क्यों वो बाकी जगहों पर नहीं जाना चाहती, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। In the train back, I was Mrs. Darling in front of me again, as I had the first time I met her. It was the morning after the day my mother had told me about her. I had got up late and coming downstairs, I saw my mother about to see someone out, a woman with a broad back. There's my daughter, said my mother. She beckoned me. देखिए अब कहानी जो है फिर से एक बार फ्लैशबैक में जा रही है। स्टेशन पहुंच गई है, ट्रेन पकड़ के फिर से अपने वाप, घर वापस आ रही है। इस बीच ट्रेन में बैठे बैठे एक बार फिर से मिसेस डॉर्लिंग, उनकी माँ और वो सारी जो यादें हैं फिर से फ्लैशबैक में उनके सामने आ गई है। अब फिर से वो चीज़ उनके दृश्य में दिमाग में उभर कर रहा है कि एक सुबह की बात है जब वो सो कर उठी है, सीढ़ियों से नीचे आ रही है, तो उस समय वो जो महिला मिसेस डॉर्लिंग थी वो उसके घर आई थी और तब उसकी माँ ने उसको उनसे इंट्रोड्यूस करवाया था, ठीक है, यह कहते हुए कि देखिए ये मेरी बेटी है। And she beckoned to me, यहाँ पे आ, प्यारे बच्चों एक वर्ड आया है बिकॉन्ड, तो बिकॉन्ड का मतलब होता है कॉल्ड, कॉल्ड मतलब बुलाया, यानी वो जो महिला यानी मिसेस डॉर्लिंग जब लेखिका के माँ से मिलने आई हैं तो उसकी माँ ने लेखिका को बिकॉन्ड किया यानी बुलाया।
The woman nodded and picked up the suitcase under the coat rack. She wore a brown coat and a shapeless hat. वो जो महिला थी यानी मिसेस डॉर्लिंग, उसने, उन्होंने मुझे देखा, अपना सर हिलाया and picked up the suitcase under the coat rack, और जो सूटकेस वहाँ रखा हुआ था उसको उठाया। She wore a brown coat, वो एक भूरे रंग का कोट पहनी हुई थी और एक शेपलेस हैट, ऐसा टोपी जो जैसे मोड़ मार दो जिधर उसी शेप का हो जाएगा, वैसी टोपी पहनी हुई थी। और उसके बाद does she live far away, I asked, seeing the difficulty she had going out of the house with a heavy case. उस भारी सूटकेस को लेकर बहुत मुश्किल से जाते हुए जब मैंने उसे देखा तो मैंने अपनी माँ से पूछा, does she live far away, क्या वो बहुत दूर रहती है? In Marconi Street, said my mother, number 46, remember that. और तब मेरी माँ ने बताया था कि मार्कनी स्ट्रीट में हाउस नंबर 46 में वो रहती है, तुम याद रख लेना। ये बातें लेखिका को याद थी, उनकी माँ ने उन्हें बताया था मार्कनी स्ट्रीट नंबर 46, ठीक है। I had remembered it but I had waited a long time to go there. हालांकि ये मुझे याद था लेकिन मैं काफ़ी लंबे समय तक प्रतीक्षा करते रही वहाँ जाने से पहले। Initially after the liberation I was absolutely not interested in all that stored stuff and naturally I was also rather afraid of it. जब हम लोग आज़ाद हुए यानी युद्ध खत्म हुआ तो शुरुआत में तो मैं उन सारे जो स्टोर्ड स्टफ है, यहाँ पे स्टोर्ड स्टफ का मतलब है ओल्ड थिंग्स, ओल्ड बिलोंगिंग्स, ठीक है, यानी वो जो पुराने चीज़ें थी उसमें लेखिका ने कोई भी इंटरेस्ट नहीं लिया, ठीक है। And naturally I was also rather afraid of it, और क्योंकि थोड़ा भयभीत भी थी, afraid of being confronted with things that had belonged to a connection that no longer existed. देखिए यहाँ पे रीजन क्या है, यहाँ पर, यहाँ पे एक वर्ड है प्यारे बच्चों, आप यहाँ पे ये जो वर्ड है कन्फ्रंटेड, इस वर्ड को देखें। कन्फ्रंटेड का मतलब होता है face with face, face to face, face to face, यानी आमना सामना करना। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कुछ ऐसे लोग होते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका सामना करने से हम हिचकते हैं, हमें थोड़ा सा अजीब लगता है, हेजिटेशंस होता है, रीजन कोई भी हो सकता है। तो यहाँ पे फर्स्ट कुछ जब युद्ध खत्म हुआ, वो लोग आज़ाद हो गए हैं, तो वो उन चीज़ों को जो उसका था जो उसकी माँ का था और मिसेस डॉर्लिंग वहाँ से उठा कर ले गई थी उसको सुरक्षित बचाने के लिए, उसको सोची कि छोड़ो अब छोड़ देते हैं, क्या उसको लेंगे, क्या फ़ायदा। क्यों? क्योंकि उन सारी चीज़ों के साथ उसकी यादें जुड़ी थी। तो फर्स्ट टाइम को उसको लग रहा था कि जब वो वहाँ जाएगी, उन चीज़ों को देखेगी तो शायद वो अपने इमोशन को कंट्रोल नहीं कर पाएगी। लेकिन बाद में उसी इमोशन ने लेखिका को इतना हंट किया कि वो मजबूरी में वहाँ गई है उन चीज़ों को देखने के लिए जो उसकी माँ की थी, जिसके साथ उसकी माँ की यादें जुड़ी हुई थी। ठीक है ना। So I was also rather afraid of it, afraid of being confronted with things that had belonged to a connection that no longer existed, which were hidden away in cupboards and boxes with waiting in vain until they were put back in their place again, which had endured all those years because they were things. यहाँ पर इंड्योर्ड वर्ड आया प्यारे बच्चों। इंड्योर्ड का मतलब होता है सर्वाइव्ड, यानी सुरक्षित बचा हुआ रहना, इसको हम लोग इंड्योर्ड या सर्वाइव्ड कहते हैं। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें जो अभी भी सुरक्षित रखी हुई थी कहीं कबर्ड में या कहीं पर जाकर, और जिनसे कि उनका कनेक्शन था, उसकी माँ की यादें उससे जुड़ी हुई थी, लेकिन अंदर से उनके उनको इतना एंड्योरेंस नहीं मिल रहा था कि वो जाकर उन चीज़ों को देखे, लेकिन बाद में इतना हंट महसूस की है अंदर से कि वो वहाँ पर गई है। ठीक है प्यारे बच्चों। But gradually everything became more normal again. Bread was getting to be a lighter colour. There was a bed you could uh, sleep in unthreatened, a room uh, with a uh, view you were more used to glance, uh, glancing at each day. And one day I noticed I was curious about all the possessions that must still be at that address. I wanted to see them, touch and remember. प्यारे बच्चों देखिए यहाँ पे आप जो सिचुएशन है इसको समझें। युद्ध अभी अभी ख़त्म हुआ है, बहुत सारे लोग मारे गए हैं, लेखिका की माँ भी मर चुकी है और काफ़ी अरसे के बाद वो अपने घर लौटी है। पहले तो सारा कुछ एबनॉर्मल सा लगता है, तो उस समय तो उन चीज़ों के बारे में वो बहुत ज़्यादा सोच नहीं पाई। धीरे धीरे हालात सामान्य होते गए, लोगों का जो लाइफ है वो सामान्य होने लगा और जो उनके खाने पीने का, रहने का या जो भी चीज़ें थी वो धीरे धीरे जो भय से भरा हुआ था, थ्रेटनिंग माहौल में वो जी रहे थे, वो धीरे धीरे वो थ्रेटनिंग सब कम हो रहा था, एक नॉर्मल लाइफ हो रहा था। और ऐसे में कुछ दिनों के बाद अचानक से जब वो अपने घर में एक नॉर्मल लाइफ जीने की कोशिश कर रही थी, तब उनको अचानक से वो एड्रेस याद आया और उस एड्रेस के साथ वो सारी बातें याद आई, वो सारे सामान याद आए जो उनके बिलोंगिंग्स थे, उनकी माँ का बिलोंगिंग था, इसीलिए उसको हासिल करने के लिए वो मार्कनी स्ट्रीट में पहुंची थी। लेकिन उस महिला जो उसकी माँ की दोस्त थी, मिसेस डॉर्लिंग, ने उसको पहचानने से इनकार ही कर दिया शुरुआत में, और पहचानी भी तो सीधे डायरेक्ट तो बोल दी कि वो उसकी कोई मदद नहीं कर सकती, उसके पास इवन टाइम भी नहीं है उसके लिए बात करने के लिए। और तब यहाँ पर लेखिका जो है वो लौट कर वापस आई और ये सारी बातें वो लौट के आते समय रास्ते में ही फ्लैशबैक के रूप में सोच रही हैं, जो यहाँ पर कहानी में बताया गया है। ठीक है, After my first visit in vain to Mrs. Darling's house, I decided to try a second time. Now a girl of about 15 opened the door to me. I asked her if her mother was at home. No, she said, my mother's doing an errand. No matter, I said, I will wait for her. अब जब वो लौट के आई, कुछ दिन तक रही, लेकिन घर का जो माहौल था वो सारी चीज़ें उनको इतना याद आ रहा था, इतना हंट कर रहा था कि एक बार फिर से सोची चलो एक बार फिर से ट्राई करते हैं। और एक बार दोबारा वो फिर से लेखिका जो है वो वहाँ पहुँची है। इस बार जब नॉक किया है तो मिसेस डॉर्लिंग के बजाय एक लड़की निकली जो पंद्रह साल की है। और जब लेखिका ने उससे पूछा क्या उसकी माँ घर में थी, तो उस लड़की ने सीधे कहा कि नहीं, उसकी माँ वहाँ नहीं थी। देखिए यहाँ पे आप लाइन देखिए, my mother doing an errand. यहाँ पे प्यारे बच्चों ये जो वर्ड है इरांड वर्ड है, यानी डूइंग एन इरांड आप कह सकते हैं। तो ये पूरा वर्ड यहाँ से यहाँ तक डूइंग एन इरांड का मतलब होता है gone out on purpose, gone out on some purpose, यानी किसी काम से बाहर जाना, इसको हम लोग कहते हैं डूइंग एन इरांड। यानी उस लड़की का कहना ये था कि उसकी माँ किसी काम से बाहर गई हुई थी। तब लेखिका ने यहाँ पे क्या कहा, no matter I said I will wait for her. बोली कोई बात नहीं है, मैं उनका इंतज़ार कर लूँगी। Now next part of the story, I followed the girl along the passage. लड़की ने उनको अंदर आने दिया, गलियारा से होकर वो पीछे पीछे जा रही थी। An old fashioned iron Hanukkah candle holder hung next to a mirror. सामने देखा क्या कि एक बड़ा सा मिरर है जिसके सामने एक पुराने फै-, फैशन का हनुका कैंडल होल्डर होता है जिसमें कि मोमबत्ती डाल के जलाया जाता है, वो लगा हुआ था मिरर के बगल में। We never use it because it was a much more cumbersome than a single candle stick. और वो जो हनुका था ये एक्चुअली में लेखिका का था, लेकिन वो लोग उसको जल्दी यूज नहीं करते थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप एक वर्ड देखें, यहाँ पे आ गया है कम्बरसम। कम्बरसम का मतलब होता है हैवी, यानी अगर हम लोग हनुका में वैक्स को डालकर उसको जलाएंगे तो खाली भारी हो जाता है। उससे बेटर होता है कि सिंपल एक आप कैंडल्स रख दो और उसको जला लो, वो आसान काम है, ठीक है ना। तो इसलिए वो लोग यूज़ नहीं करते थे। और वही जो वो हनुका था कैंडल होल्डर, वो उन्होंने वहाँ पे मिरर के सामने में लटका हुआ देखा जब वो लड़की के पीछे पीछे जा रही थी अंदर पैसेज में। Won't you sit down, asked the girl.
She held open the door of the living room and I went inside past her. लड़की लिविंग रूम का रूम खोल कर, दरवाज़ा खोल कर अंदर घुसी है और उसने उनसे रिक्वेस्ट किया कि आप जब तक यहाँ पे बैठे, ठीक है। और जब उसको रिक्वेस्ट किया गया उस लड़की के द्वारा तो लेखिका वहाँ पे जाकर अंदर में बैठ गई। I stopped horrified, लेकिन वहाँ बैठने के बाद जो दृश्य मैंने देखा ये काफ़ी हॉरिफाइड किया उसने मुझे, डरावना। I was in a room I knew and did not know. मैं एक ऐसे रूम में थी शायद जिसको मैं जानती थी और नहीं भी जानती थी। काफ़ी कंफ्यूजिंग लाइन है ये। I was in a room I knew and did not know, यानी मैं एक ऐसे रूम में थी जिससे लग रहा था कि मैं जानती भी हूँ और नहीं भी जानती हूँ। रीजन क्या है अभी मैं आगे बताऊंगा आपको। I found myself in the midst of things I did want to see again but which oppressed me in the strange atmosphere. उस कमरे में वो सारी चीज़ें थी जिसे ढूंढते ढूंढते मैं वहाँ तक पहुँची थी, लेकिन उन चीज़ों को देखकर I was feeling oppressed. देखिए यहाँ पे वर्ड है ऑपरेस्ड। ऑपरेस्ड का मतलब है यहाँ पे ठगा हुआ महसूस करना या अपने आप को मुसीबत में पाना, ट्रबल्ड, कठिनाई में पाना अपने आप को, ट्रबल्ड फील करना या ठगा हुआ सा महसूस करना, ऑपरेस्ड महसूस करना। पूरा जो रूम के अंदर का एटमॉस्फेयर था स्ट्रेंज महसूस हो रहा था। और because of the tasteless way everything was arranged. इसका एक कारण यह भी था कि जो सामान थे जैसे तैसे जहाँ तहाँ बिखरा पड़ा था, कोई एक प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं था। वो सारी की सारी चीज़ें उनकी थी, लेखिका की थी, इसलिए उनको और ज़्यादा वहाँ पर ऑपरेस्ड फील हुआ। Because of the ugly furniture और the muggy smell that hung there. सारे फर्नीचर जो थे एकदम रफ एंड ओल्ड हो चुके थे, कोई उनका मेंटेनेंस नहीं हो रहा था। एंड uh, यहाँ पे देखिए वर्ड आया मगी। मगी, मगी का मतलब ये है डैम्प, सीलन युक्त, बदबू से भरा हुआ भी आप कह सकते हैं। कमरे में बदबू से भरी हुई दुर्गंध भी आ रही थी, खासकर उन सामानों के कारण जो इधर उधर बेतरतीब बिखरे हुए थे। I don't know but I scarcely dare to look around me. मतलब मैं नहीं जानती क्यों, लेकिन मैं अपने चारों तरफ ठीक से देख भी नहीं पा रही थी, स्केर्सली, बहुत मेहनत से देख रही थी। The girl moved a chair, I sat down, I sat down and stared at the woollen table cloth. लड़की ने एक चेयर सरका दिया था, मैं उस पर बैठ गई थी और सामने मैंने देखा एक टेबल था जिस पे वुलन टेबल क्लॉथ लगा हुआ था। I rubbed it, मैंने उसको थोड़ा हाथ से नाखून से रगड़ा। My fingers grew warm from rubbing, और जब मैंने उसको रगड़ा तो मेरी उंगली गर्म हो गई रगड़ने के कारण। I followed the lines of the pattern. Actually उसमें जो टेबल क्लॉथ था उसमें कुछ पैटर्न था, उसको रगड़ के साफ करने की कोशिश कर रही थी लेखिका। Somewhere on the edge there should be a burn mark that had never been repaired. लेखिका को लग रहा था कि उस टेबल क्लॉथ में कहीं ना कहीं एक जला हुआ का निशान होगा, शायद उसका रिपेयरिंग नहीं किया गया होगा।
My mother's will be back soon, said the girl. I have already made tea for her. Will you have a cup? इसी बीच जब वो उस बर्न मार्क को ढूंढ रही थी, देख रही थी ताकि पहचान सके कि ये टेबल क्लॉथ उन्हीं का है या नहीं, इसी बीच वो लड़की फिर से वहाँ आई और बोली, आ, मेरी माँ अभी जल्द ही आ जाएंगी और मैंने उनके लिए चाय बना दिया है, so will you have a cup, तो क्या मैं आपको भी एक कप चाय, आ, दूँ? Thank you. लेखिका ने उसको धन्यवाद दिया फिर उनके इस, उस लड़की के इस, आ, इन्विटेशन के लिए। I looked up, the girl put cups ready on the tea, tea table. मैंने उसकी तरफ देखा तो लड़की ने वो चाय का जो कप ऑलरेडी लेके आई थी उसको उसने वहाँ पर रख दिया टेबल पे। शी हैड ब्रॉड बैक, वो उस लड़की का भी जो पीछे का पोर्शन था यानी बैक वाला पीठ वाला हिस्सा बिल्कुल उसी तरह से चौड़ा था, जस्ट लाइक हर मदर, जैसा कि उसका माँ का। ये बातें लेखिका को याद थी क्योंकि वो सिर्फ एक बार मिली थी बचपन में, ठीक है, याद है ना, जब वो फ्लैशबैक में मैं स्टोरी बता रहा था तो मैंने बताया था। She poured tea from a white pot, all it had was a gold border on the lid. I remembered. She opened a box and took some spoons out. चाय रखने के बाद उसको एक सफ़ेद पॉट से उस चाय को उड़ेल रही थी। इस बीच उसका जो ढक्कन था, ठीक है, लिड का मतलब यहाँ प्यारे बच्चों लिड का मतलब ढक्कन होता है, ठीक है, कवर या ढक्कन आप कह सकते हो। तो उसका जो ढक्कन था प्यारे बच्चों, उसमें उन्होंने क्या देखा कि एक गोल्ड बॉर्डर था लाइन। ये गोल्ड बॉर्डर देखकर उनको याद आ गया कि ये उन्हीं का है। I remembered, याद आ गया। She opened a box and took some spoon out. उसके बाद उसने एक बॉक्स खोला, उसमें से कुछ चम्मच बाहर निकाले। That's a nice box, sorry, that's a nice box. I heard my own voice. It was a strange voice, as though each sound was different in this room. अचानक से कोई बोला कि ये एक बहुत ही अच्छा बॉक्स था। शायद ये बात उनके इनर कॉन्शियस से आई। उस पास्ट फ्लैशबैक में फिर से एक बार चली गई जब यही बातें एक बार उनके सामने, माँ के सामने हुई थी। It was strange voice, इसलिए यहाँ पे एक स्ट्रेंज वॉइस की बात की गई है, एक ऐसी आवाज़ जिसको बोलने वाला दिखाई नहीं पड़ रहा था, आवाज़ आ रहा था, वो आवाज़ दिल से आ रहा था, यानी फ्लैशबैक आप कह सकते हैं यहाँ पर। Oh, you know about them? She had turned round and brought me my tea. She laughed. My mother says it is antique. We have got lots more. She pointed round the room. See for yourself. और जब ये मुंह से वो बात निकली थी लेखिका की, this, that's a nice box, और काफ़ी uh, अजीब सा महसूस हुआ क्योंकि ये बातें उन्होंने बहुत पहले भी कही थी, जो उनको रिकॉल हुआ यहाँ पर। उस लड़की ने ये बात सुना तो वो हंसी और उसने कहा मेरी माँ कहती है कि ये एक एंटिक है। एंटिक पीस आप लोग जानते होंगे, यानी पुरानी चीज़ें जिसकी कीमत बहुत बढ़ जाती है उसको हम लोग एंटिक पीस कहते हैं, ठीक है, यानी precious good old things.
लड़की ने यह भी बताया कि हमारे पास ऐसे तो बहुत सारे सारे हैं। उसने इशारा करके और दिखलाया और बोला कि देखिए, खुद देख लीजिए। I had no need to follow her hand. मैं, मुझे उसके इशारे को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं थी। अंदर से दुखी महसूस कर रही थी। I knew which thing she meant. मैं जानती थी कि वो मुझे कौन से सामान दिखाने के लिए बोल रही थी। I just look at the still life over the tea table. As a child I had always fancied the apple on the pewter plate. फिर मैंने वहाँ पर वो जो टी टेबल था उस, उसको एक बार फिर से देखा और तब मुझे वो बचपन की यादें आ गई थी कि अक्सर मैं वहाँ जो प्यूटर प्लेट है, देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है pewter. See, pewter is a kind of alloy which is generally is the combination of tin and lead, यानी टिन और लेड शीशा, इन दोनों को मिला के जो एलॉय बनता है इसको हम लोग प्यारे बच्चों प्यूटर कहते हैं, ठीक है। और जस्ता यानी जिंक के सामान का ये प्लेट होता है, काफ़ी महंगा होता है। तो वो प्लेट की याद आ गई जब अक्सर उस प्लेट में फल रखकर वो सेब रखकर वो खाने की जिद करती थी, उसको बहुत पसंद था। फैंसीड का मतलब होता है वेरी लाइट, यानी बहुत ज़्यादा पसंद होना कोई चीज़। We use it for everything, she said. Once we have sorry once we even ate off the plates hanging there on the wall. I wanted so much but it was not anything special. यानी अपने बचपन की वो बातें सारी याद आ गई कि कितना उनको वो जो प्लेट था पसंद था, उसमें खाना पसंद था कोई भी चीज़ को, और अक्सर जो प्लेट था वो वहीं पे टंगा हुआ रहता था। लेकिन आज वही चीज़ें, वो सारे सामान जिसको कि अभी लेखिका कुछ समय पहले तक पाना चाहती थी, अब उसमें लेखिका का जो इंटरेस्ट है वो अचानक से ख़त्म सा हो गया, ठीक है। अब उसमें कोई भी उनको स्पेशलिटी दिखाई नहीं पड़ रही है। But it was not anything special. I had found the burn mark on the table cloth. The girl looked questioningly at me. तभी खोजते खोजते उस टेबल क्लॉथ पे वो जो बर्न के निशान थे वो भी मिल गए। लड़की ने मुझे प्रश्न भरी निगाहों से देखा, क्वेश्चनिंगली मतलब प्रश्न भरी निगाहों से। Yes I said, you get so used to touching all these thing, these lovely things in the house, you hardly look at them any more. You only notice when something is missing because it has to be repaired or because you have lent it, for example. यहाँ पे लेखिका ने एक बात कहा है, कही है सॉरी, कि अक्सर हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, हम रोज़ देखते हैं लेकिन हमारा ध्यान उस ओर नहीं जाता है। लेकिन कभी अगर कोई चीज़ घर से मिस हो जाए या कोई उठा के ले जाए या कहीं और रखा जाए और अचानक से नोटिस हम करते हैं, हमको सामान दिखाई नहीं पड़ता है, तब फिर हमको अचानक से लगता है अरे यार वो सामान कहाँ गया, वो तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था, और फिर हम उसे ढूंढना खोजना स्टार्ट कर सकते हैं, आ, कर देते हैं। ये बात वही हुई। आप अक्सर देखेंगे कि जब लोग जीवित रहते हैं तो उनको कोई इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है, लेकिन मरने के बाद पूरी दुनिया उसकी तारीफ़ करने लगती है। आप सुशांत सिंह का एग्जाम्पल देख लो, जब तक वो जिंदा था कोई उसकी बातें नहीं करता था, बहुत सारी फिल्में भी फ्लॉप हो रही थी, डायरेक्टर्स भी उनको लेने को तैयार नहीं थे। जैसे ही मरे पूरा का पूरा कंट्री कंट्री नहीं, वर्ल्ड के बहुत सारे लोग, दूसरे देश के लोग भी उनकी तारीफ़ें करने लगे और एक सिंपैथी शो करने लगे। तो ठीक वही स्थिति यहाँ पर होती है प्यारे बच्चों, ठीक है ना। खैर, तो नोटिस वो हुआ कि कुछ मिसिंग है, because it has to be repaired और because you have lent it for example. और इसलिए उनको ये नोटिस हुआ था क्योंकि वो जो टेबल क्लॉथ था जब वो जला था तो उसको रिपेयर करने की बात थी और इसलिए उनको ये बात ध्यान में आ गया था यहाँ पर, ठीक है ना। ये एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ ले सकते हैं। Again I heard the unnatural sound of my voice and I went on. तभी अचानक फिर से उनकी जो अंतरात्मा है, इनर कॉन्शियस मन है, वो फिर से ये आवाज़ें आने लगी, फिर से फ्लैशबैक में वो खोने लगी। I remember my mother once asked me if I would help her polish the silver. It was a very long time ago and I was probably bored that day or perhaps I had to stay at home because I was ill. काफ़ी पहले दिनों पहले की बात है जब मेरी माँ ने कहा कि क्या मैं उसकी मदद कर सकती थी वो जो सिल्वर के जो पॉट्स थे उसको पॉलिश करने में, और उस समय मैंने इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया था क्योंकि शायद मैं उस समय घर में जब ठहरी थी तो शायद मैं बीमार थी। As she had never asked me before, और ऐसा उसने मुझसे कभी पहले पूछा भी नहीं था। I asked her which silver she meant and she replied. तब मैंने उनसे पूछा कि कौन सा चांदी, तब उन्होंने जवाब दिया था surprised that it was the spoon, forks and knives of course. तब उन्होंने कहा अरे ये जो चम्मच हैं, फॉक्स हैं, चाकू हैं, ये छुरियां हैं, ये सारे जो है ये सब of course. And that was the strange thing, I did not know the cutlery we ate of every day was silver. और तब ये बड़ा मुझे अजीब लगा था क्योंकि मैं जिस छुरे, चाकू और चम्मच से रोज़ खाना खाया करती थी वो चांदी का बना हुआ था, मुझे पहली बार पता चल रहा था। और जब ये लड़की ने इस बात को सुना, सुनी है वो जब वो बोल रही थी फ्लैशबैक में जाकर, the girl laughed again, वो लड़की जोर से हंसी। I bet you don't know it's either. I looked intently at her. तब उसने कहा कि मैं शर्त लगा सकती हूँ कि आप ये नहीं जानती होंगी। तो मैंने उसे इंटेंटली, यहाँ पे जो इंटेंटली वर्ड है बच्चों, अचानक मतलब अचानक से उसकी ओर देखा और मेरी नज़रों में ये भाव थे कि मतलब वो क्या कहना क्या चाह रही थी। What we ate with, she asked. Well, do you know? She hesitated. She walked to the sideboard and wanted to open a drawer. I will look, it's in here. उसने कहा हम लोग किससे खाते हैं? Well do you know, क्या तुमको पता है? फिर वो कबर्ड के पास गई है, उसको खोली है और उसमें से उसने पूरा का पूरा वो जो चांदी का सेट था उसको निकाली बाहर। I jumped up. उसको देखने के साथ लेखिका जो है उछल सी पड़ी। I was forgetting the time, I must catch my train. अचानक से बोली कि अरे मैं तो समय को भूल ही गई, मुझे ट्रेन पकड़ना है, मुझे जाना होगा।
She had her hand on the drawer. Don't you want to wait for my mother? वो लड़की सामान ड्रावर में रखने लगी और बोली, क्या आप माँ का इंतजार नहीं करेंगी, मेरी माँ का? No, I must go. I walked to the door. नहीं, मुझे जाना होगा, मुझे जाना ही होगा। I walked to the door. वो तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गई। The girl pulled the drawer open. I can find my own way. लड़की ड्रावर को छोड़कर मेरे पीछे लपकी, लेकिन मैं तो रास्ता ढूंढ चुकी थी, मैं आगे बढ़ चुकी थी। As I walked down the passage I heard the jingling of spoons and forks. जब मैं गलियारे में आगे जा रही थी तो मैंने उन फॉक्स, उन स्पून्स और फॉक्स के खनखनाने की आवाज़ सुनी। लड़की जो है उसको शायद रखने की कोशिश कर रही थी। At the corner of the road I looked up at the name plate, Marconi Street. It said it I had been at number 46. The address was correct, but now I didn't want to remember it, it anymore. I would not go back there because the objects that are linked in your memory with the familiar life of former times instantly lose their values when served from them. You see them again in strange surroundings. And what should I have done with them in a small rented room where the shreds of black out papers still hung along the windows and no more than a handful of cutlery fitted in the narrow table drawer. लेखिका जाते जाते ये सोच रही थी, मन को एक्सक्यूज़ दे रही थी, प्रिटेंड कर रही थी कि अब उन सामान को जिससे कि उसकी माँ की यादें जुड़ी हुई हैं लेने से क्या फ़ायदा, जिसे कई वर्षों से कुछ दूसरे लोग यूज़ कर रहे हैं, वो भी बेतरतीबी से यूज़ कर रहे हैं, उनको ठीक से केयर भी नहीं कर रहे हैं, और फिर वो सामान को ले जाकर भी रखेगी कहाँ, उस छोटे से कमरे में जहाँ अभी भी धुएँ और कागज़ के जले हुए टुकड़े लटके हुए हैं, जहाँ अभी भी एक छोटा सा जगह है, नैरो टेबल है जिसका ड्रावर है, क्या वो उन कैटलरी को, मुट्ठी भर कटलरी को वहाँ पे आ, रख सकती हैं? I resolved to forget the address. और तब वो जो एड्रेस था मार्कनी स्ट्रीट नंबर 46, लेखिका ने निश्चय किया। रिजॉल्व का मतलब यहाँ पे डिसीजन लेना, तय करना, निश्चय करना कि मैं उस एड्रेस को भूल जाऊंगी। Of all the things I had to forget that would be the easiest. उसी तरह से जिन जैसे सारी चीज़ों को मैं भूल चुकी थी और जो मेरे लिए अब उतना आसान भी था उसको भूलना, और मैं इसे भी भूल जाऊंगी। और ये सोचते हुए लेखिका जो है वहाँ से बढ़ गई है। प्यारे बच्चों, कहानी का जो एंड है वो थोड़ा शॉकिंग है। आप यहाँ देखें, युद्ध जब ख़त्म हुआ है, लेखिका अपने घर आई हैं, कुछ दिनों तक जब नॉर्मल लाइफ हुआ तब उनको अपने उन सारी चीज़ों की यादें आई। यादें सिर्फ इसलिए नहीं कि वो सामान कीमती थे, बट इसलिए क्योंकि उन चीज़ों में उनकी माँ की यादें बसी थी। उन चीज़ों में उन लोगों ने अपने साथ में खाया पिया था, बचपन गुजारा था, उसकी माँ के टच, स्पर्श के भाव उनके मन में थे उन चीज़ों में, इसलिए उन चीज़ों को हासिल करना चाहती थी। और सेकेंड टाइम वो फिर से गई है, लेकिन इस बार जब उनको घर के अंदर जाने का मौका मिला और सारी वो चीज़ों को उन्होंने देखा जो वो बचपन में यूज किया करती थी, और ये सोच के उनको पाना चाहती थी कि उनको जब वो छुएगी, टच करेगी, तो उनको ऐसा महसूस होगा कि मानो वो अपने माँ को प्यार कर रही हूँ, माँ को टच कर रही हूँ, माँ को स्पर्श कर रही हूँ। लेकिन जब उन्होंने देखा कि वो सारी चीज़ें तो ये घर के लोग कई वर्षों से यूज़ कर रहे हैं और वो भी जैसे तैसे बेतरतीबी से यूज़ कर रहे हैं, तब उनको लगा कि अब उनकी माँ की जो यादें थी, उनकी माँ का जो स्पर्श का भाव था, वो सारा तो इन चीज़ों से गुम हो चुका है, तो फिर मैं इन सामान को लेकर क्या करूँगी। और इसलिए वो वहाँ पर मिसेस डॉर्लिंग का इंतज़ार किए बिना अचानक से खड़ी हो जाती है और वहाँ से तेज़ी से बाहर निकल जाती है, ये निश्चय लेते हुए कि अब मैं इस एड्रेस को कभी भी याद नहीं रखूँगी, कभी भी यहाँ नहीं आऊँगी, इन चीज़ों के बारे में सोचूंगी तक नहीं, क्योंकि अब इन चीज़ों में मेरी माँ की यादें नहीं छुपी हुई हैं, माँ की यादें अटैच्ड नहीं हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है ना, मुझे याद है कि इस तरह ही मैं क्लास में एक पढ़ा रहा था, बरखा नाम की लड़की थी, उसकी माँ का डेथ हो गया था, और ये माँ की बातें जब याद आई तो वो लड़की फूट फूट कर अचानक से रोने लगी है, रोने लगी थी सॉरी। मुझे याद आया उस सीन को मैं अपने लाइफ में भूल नहीं पाता, और उसको रोते देख मेरे आंखों में भी आंसू आ गए, सिर्फ ये सोचकर कि ये अपने माँ से कितना प्यार करती है कि माँ शब्द और भूली हुई चीज़ों याद के बारे में जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो ये बेचारी इतना ज़ोर ज़ोर से रो पड़ी है। मुझे काफ़ी तकलीफ़ हुआ, बहुत गिल्टी भी फील हुआ, लेकिन मैं कर क्या सकता था, पढ़ाना मेरा काम था। और बाद में मुझे ये सारी बातें पता चली उसके द्वारा। तो प्यारे बच्चों, जो हमारे अपने होते हैं ना, वो जब हमसे बिछड़ जाते हैं तो उनकी एक एक चीज़ हमें रुलाती है, याद दिलाती है, और जब हम उनको छूते हैं ना, टच करते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि हम उन चीज़ों को छू रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं, उनसे लिपट रहे हैं, उनसे गले मिल रहे हैं, यानी एक हमको एकदम टचिंग सेंस देता है वो सारा चीज़। लेकिन वही चीज़ अगर किसी और के पास चला जाए तो फिर ऐसा लगता है कि वो जो फिर अटैचमेंट था वो रह नहीं पाता है। और सेम थिंग यहाँ पर लेखिका का साथ हुआ, और इसलिए वो उन्होंने तय किया कि अब वो उन चीज़ों के बारे में सोचेंगे नहीं, और वहाँ से सीधे वो उठकर चली गई हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों, आप सभी को ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। मैंने पूरा कोशिश किया है कि इस स्टोरी की जो भी चीज़ें हैं उसको एक एक करके आपको ठीक से बता पाऊँ। सारे जो वर्ड्स मेरे हिसाब से डिफ़िकल्ट थे उसका भी मीनिंग मैंने बीच में एक्सप्लेन किया है, और उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे। प्लीज़ वीडियो को देखने के बाद आप लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को, और हो सके तो अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स और ऐसे जो भी स्टूडेंट अगर दूसरे स्कूल के भी हैं जो पढ़ रहे हैं एलेवेंथ क्लास में, तो उनके साथ भी इस वीडियो को या मेरे वीडियो चैनल के लिंक को आ, शेयर करें, आ, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। और अब मैं जल्द ही इस चैप्टर से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा और वो वीडियो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। ठीक है बच्चों, तो तब तक के लिए अब मुझे इजाज़त दें, मैं जल्द ही आपसे फिर से मिलूँगा एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। Thank you.